नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, अब से कुछ ही देर पहले भारत और फ्रांस के बीच क्वार्टर फाइनल का पहला मुकाबला जो है वो खत्म हुआ है और भारत के viditgujrathi और एस एल नारायण की शानदार जीत के चलते भारत ने तीन एक से फ्रांस को पहले मैच में हरा दिया। अगर दूसरा मैच ड्रॉ रहा तो Bharat Semifinal में प्रवेश कर जाएगा। MVL पर जो शानदार जीत विदित ने हासिल की है, सीधे उस मैच पर चलते हैं फटाफट और आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ हुआ उस मुकाबले में। विदित काले मोहरों से खेल रहे थे और आपको बता दूं कि काले मोहरों से विदित की लगातार दूसरी जीत है। इससे पहले यहाँ पर उन्होंने नीमन हंस मोके को भी ब्लैक पीसेस से हराया था। तो सी फोर से शुरुआत हुई, इंग्लिश ओपनिंग हुई, E five, G three, D five, C into D five, queen into D five, यहाँ पर नाइट एफ थ्री जो मेन लाइन है वो खेला MVL ने। विदित खेलते हैं नाइट सी सिक्स जो कि मेन लाइन है, नाइट सी थ्री यहाँ पर, सो क्वीन डी एट वापस आ जाते हैं। मतलब ये बिल्कुल मेन लाइन पे गेम चल रहा था अभी तक। Now bishop G two, knight F six, castle. तो यहाँ पर अब विदित ने चूज किया, यहाँ पर बिशप ई सेवन खेला गया था पर उन्होंने पहले एच सिक्स खेला, E three, bishop D six, तो पीसेस दोनों साइड से जो है वो बराबर यहाँ पर डेवलप हो रहे थे। डी फोर किया यहाँ पर MVL ने, पोजीशन को ओपन अप करने की कोशिश की, into D four, knight into D four, knight into D four, queen into D four, थोड़ा अग्रेसिव खेलने की कोशिश की। विदित ने क्वीन ई सेवन खेला आराम से। अभी आप देख सकते हो कि बी सेवन पे थोड़ा सा प्रेशर है, लेकिन आने वाले समय विदित के पास क्लियर प्लान था, यहाँ पर सी सिक्स करना है और फिर उसके बाद बिशप भी गेम में आ जाएगा। ओके, बी थ्री किया क्योंकि MVL का भी ये बिशप गेम में नहीं आया था अभी तक। एंड now यहाँ पर विदित खेलते हैं bishop E five. Okay, queen गया है डी थ्री पे एंड then castle कर लिया उन्होंने, बिशप बी टू, तो यहाँ पर रुक डी एट, यहाँ पर एक और टेम्पो गेन किया, दो back to back tempo gain किए, queen C two and now C six. तो अभी ये वाला बिशप भी गेम में आने के लिए तैयार था। ओके, अब यहाँ पर MVL खेलते हैं H three, bishop E six, F four, aggressive होने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये जो एफ फोर था ये MVL की सबसे बड़ी गलती थी और यहाँ पर विदित ने शानदार चाल निकाली और गेम को इसके बाद जो कंट्रोल में लिया है वो फिर लास्ट तक नहीं छोड़ा। यहाँ पर विदित ने ब्रिलियंट मूव खेला बिशप एफ फाइव। क्यों? अगर आप क्वीन यहाँ पर बिशप इंटू एफ फाइव मार रहे आते हैं तो bishop C three, bishop C three, queen E three check, और आप यहाँ पे देख सकते हो कि ना सिर्फ पॉन डाउन है, पोजीशन भी जो है यहाँ पर डाउन हो चुकी है व्हाइट की। तो यहाँ पर उनको खेलना पड़ा बिशप एफ फाइव पे। अच्छा, ई फोर भी अगर करने के लिए जाते तो इस पे भी बिशप ई फोर आ रहा था, क्योंकि नाइट ई फोर पे बिशप बी टू और ये बहुत ही प्लस पोजीशन जो है वो निकल करके आ रही थी। खैर, उन्होंने खेला क्वीन सी वन यहाँ पर MVL ने, और अब विदित ने खेला, बहुत ही सिंप्लीफाई किया पोजीशन को। पहले bishop into C three, queen into C three, bishop E four, good move, rook D one आए, so bishop into G two, king G two, queen E four, king H two. अब ये पोजीशन को आप देखिए आराम से, ये क्वीन जो है वो कमाल का बैठ चुका है, ये पॉन स्ट्रक्चर की वजह से राजा कमजोर हो चुका है, ठीक है। और इसके बाद बैक टू बैक अच्छी अच्छी चाल है, जैसे rook into D one, rook into D one और क्वीन एफ थ्री। अभी फिलहाल क्वीन से आप देखिए कि रुक मर रहा है, क्वीन एफ टू अंदर आ रहा है और नाइट, और अभी नहीं, नाइट एच फाइव जैसे मूव जो है वो तैयार हैं, फिर रुक भी आ रहा है गेम में।
तो पोजीशन बहुत बुरी तरह से फंस चुकी थी। क्वीन को अंदर जाना पड़ा यहाँ पर एमवीएल को बचाने के लिए, क्या करते, और क्वीन इसके बाद जाम हो गया था, उसके बाद बाहर नहीं आ रहा था क्वीन। विदित ने इंप्रूव किया नाइट ई फोर, अभी क्वीन हटेगा तो क्वीन जी थ्री जैसे प्रॉब्लम आ सकते हैं, मेट हो सकती है, तो उन्होंने खेला बी फोर। और अब यहाँ पर एमवीएल को क्लियर था कि अगर ये रुक गेम में आ गया, बेसिकली प्लान था ए फाइव ए फोर वगैरह करके, तो प्रॉब्लम वैसे भी गेम खत्म हो जाएगा। तो एमवीएल ने कंट्रोल करने की कोशिश की, उन्होंने बी फोर किया, विदित ने बी सिक्स किया, अभी भी ए फाइव आ रहा है, बी फाइव करके पॉन सेक्रीफाइस कर दिया यहाँ पर एमवीएल ने, विदित ने एक्सेप्ट कर लिया। रुक सी वन आए, सो विदित आए रुक डी एट। अभी आप रुक सी टू नहीं आ सकते, रुक डी वन आ रहा है, अगर रुक सी टू रोकने की कोशिश करेंगे तो रुक डी वन आ रहा है। तो यहाँ पर फोर्स था, बिशप डी फोर खेला, तो विदित ने बोला कि भैया मेरे यहाँ पे तीन पॉन है और आपका जो है सिर्फ एक पॉन है। अभी भी देखिए क्वीन यहाँ मारने नहीं आ सकता क्योंकि क्वीन जी थ्री आ रहा है, उसके बाद चेकमेट लगी हुई है नाइट एफ टू से। तो क्या करते, तो उनको खेलना पड़ा यहाँ पर rook C two, so now A five, queen G one. इसके बाद अब उनका था कि भाई किसी तरह से क्वीन एक्सचेंज कर लो। विदित ने बोला ठीक है मैं पॉन बढ़ना चालू रखता हूँ, B five queen G two, queen exchange हो गया और यहाँ पे नाइट सी थ्री आ गया। अभी आप देखोगे कि यहाँ पे ऐसे प्रॉब्लम थे जैसे बिशप सी थ्री मारा, रुक सी थ्री मतलब पॉन सी थ्री मारने के बाद तो ये रुक से चेक आके पॉन मर जाएगा, फिर दो पॉन है यहाँ पे पास्ट पॉन, तो किंग एफ थ्री लाए तो एफ सिक्स, यहाँ पर बिशप बी सिक्स, तो रुक एट पहले पॉन को बचाया, एफ फाइव, तो यहाँ पर रुक ए सिक्स, रुक बिशप को वापस भेजा एंड then रुक डी सिक्स। धीरे धीरे इंप्रूव कर रहे थे विदित। जी फोर आया, एच फाइव हुआ, शायद ये एच फाइव नहीं भी करते तो भी काम चल रहा था। एक आइडिया बड़ा अच्छा था कि रुक सी सिक्स से रुक सी फोर बैठो और फिर ए फोर पुश करो। खैर विदित ने खेला यहाँ पर एच फाइव, उन्होंने खेला जी फाइव, ये एक्सेप्ट कर लिया, रुक जी टू आए। तो नाउ अभी विदित ने बड़ा ही अच्छा एक क्लियरली यहाँ पे एक प्लान लगाया, उनको दिखा कि भाई ये एफ सिक्स वगैरह का भी प्लान हो सकता है, तो यहाँ पर ना वो चुपचाप जो है वो रुक को डी सेवन लेके चले गए। अब रुक डी सेवन से क्या है, जरूरत पड़ने पे कभी भी रुक जो है वो यहाँ से यहाँ तक भी स्विच हो सकता है, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो। और जी सेवन को उन्होंने प्रोटेक्ट कर दिया और अब उनका प्लान था यहाँ से पॉन पुश करना, और जैसे अगर ये रुक जी फाइव मारे तो नाइट इंटू ए टू मारना, क्योंकि रुक के हटने से भी ना ये जो बिशप सी फाइव वाला थ्रेट था वो भी चला गया। तो उन्होंने खेला rook into G five, knight into A two, king E four, B three pawn push, king D three गया, बी फोर। यहाँ पे विदित सेकंड्स में खेल रहे थे तो एक्यूरेट खेलना इतना आसान नहीं था। एफ सिक्स, अभी एफ सिक्स का एक थ्रेट था कि अगर आप देख नहीं पाओ तो ये मर रहा है पॉन। तो खैर उन्होंने खेला यहाँ पे नाइट सी थ्री, क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि अगर रुक के फाइव मारा तो ये बी टू पुश हो रहा है। सो देन उन्होंने खेला rook G two, so now A four, king B four, so यहाँ पर knight A two, bishop E five. तो यहाँ पर फिनिश बड़ा अच्छा था, knight C one, bishop B two, so knight D three, bishop A one, so B two pawn दे दिया यहाँ पे। क्यों? क्योंकि bishop B two, knight B two और रुक जी बी टू के बाद बी थ्री यहाँ पर डबल कनेक्टेड पास्ट पॉन था और ये रोकना बड़ा ही मुश्किल था। उन्होंने थोड़ा ट्राई किया किंग बी फोर, तो रुक ए सेवन, रुक जी टू, तो जो फिनिश है वो बड़ा कमाल का है, rook G seven check, king A three, तो बी टू पॉन पुश, फिर से पॉन सेक दिया। क्यों? क्योंकि rook B two, rook B two, king B two और जी फाइव के बाद ये clear winning pawn end game है। जब तक वाइट जाके यहाँ पे मारेगा तब तक तो ये जी फोर करके यहाँ से जो है एक पॉन जो है कोई ना कोई पॉन जो है वो क्वीन बन जाएगी। और यहाँ पर एमवीएल ने रिजाइन कर दिया। विदित के आ, ये मेरे द्वारा देखे गए, भले क्लासिकल की आप बात करो या रैपिड की, ये one of the best game में से एक है और World Blitz Champ को हराना ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। तो विदित को बहुत बहुत बधाई शानदार शतरंज के लिए और भारत की संभावनाएं बहुत मजबूत करने के लिए सेमीफाइनल में जाने के लिए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद दोस्तों।